तो दोस्तों कल की वीडियो में हम लोगों ने चौथा राज्य स्वास्थ्य सूचकांक अच्छे से कवर किया था। कंप्लीट डेटा आप लोगों के सामने रखा गया था, जिसमें इसका परिचय था, स्वास्थ्य परिणाम था, राज्यों की रैंकिंग, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कल के वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था। आज आगे बढ़ते हैं और आज का जो टॉपिक है आप देख सकते हैं, थोड़ा इंडेक्स का महत्व क्या है इसको भी देख लेते हैं। राज्य द्वारा इसका उपयोग नीति निर्माण और संसाधनों के आवंटन से किया जाता है। ओके, अगला पॉइंट है स्वास्थ्य स्वास्थ्य प्रतिस्पर्धा। एक्चुअली में क्या होता है कि जब राज्यों को रैंकिंग दे दिया जाता है, ठीक है, तो इनकी जब रैंकिंग बन जाती है तो आपस में इनका कंपटीशन होता है कि कौन कितने अच्छे से सुधार कर रहा है। तो यही है स्वास्थ्य प्रतिस्पर्धा। तो ये भी एक फ़ायदा होता है। ओके, क्रॉस लर्निंग में हेल्प करता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है इस सूचकांक की सीमाएं क्या हैं। यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है, महत्वपूर्ण है, जस्ट एक सेकेंड आप रुक जाइए। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि किन महत्वपूर्ण क्षेत्रों को कवर किया जाता है या फिर नहीं किया जाता है। तो आप ये नहीं किया जाता है वाला याद कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे संक्रामक रोग, इसके बाद में गैर संचारी रोग और मानसिक स्वास्थ्य, ये तीन डेटा आप याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। ये तीनों दोस्तों राज्य स्वास्थ्य सूचकांक के लिस्ट में जारी नहीं होता है या इसकी लिस्ट में शामिल नहीं है, ठीक है, इसकी जांच नहीं होती है, इसका हम लोग मूल्यांकन उस लेवल पे नहीं करते हैं। कारण क्या है, आप देख सकते हैं, शासन वित्तीय जोखिम संरक्षण के आधार पर डेटा की जो गुणवत्ता है उसको स्वीकार नहीं किया जाता है। तो अपनी राज्यों राज्यों की अपनी अपनी शर्तें होती हैं, कंडीशंस होती हैं, तो वो क्या करते हैं कि इन सारे डेटाज को, इससे संबंधित डेटाज को वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो यहाँ पे ये महत्वपूर्ण क्षेत्र जो है ये कवर नहीं किया जाता है राज्य स्वास्थ्य सूचकांक के अंतर्गत, ठीक है। तो इसको आप समझ लीजिएगा। अब देख लेते हैं जो 2019 का राज्य स्वास्थ्य सूचकांक है, इन शॉर्ट देखते हैं कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, एक ओवरव्यू जस्ट एक मिनट के अंदर। देखिए, यह नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है, जिसे विश्व बैंक और केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के साथ मिलकर तैयार किया जाता है। अगला है 23 संकेतकों पर तैयार किया जाता है। चेक मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, रीज़न ये है कहीं कहीं 24 भी लिखा आपको मिल सकता है। एग्जाम में अगर 24 मिलेगा या फिर 23 मिलेगा, वैसे 23 या 24 ही देगा, दोनों नहीं देगा, ठीक है। तो आप इसको चेक कर लेना, क्योंकि कई कई साइट पे इसको 24 भी लिख रखा है। तो 23 संकेतकों पे यहाँ पे मैंने लिख रखा है, इसके पहले जो मैंने पढ़ाया था वहाँ पे मैंने 24 बोल दिया था, ठीक है। देखिए वो भी सही है, कहीं कहीं डेटा दोस्तों 24 भी मिल रहा है। देखिए अगला है हेल्दी स्टेट्स प्रोग्रेसिव इंडिया, ये शीर्षक आपको याद रखना है 2019 वाला। इसके बाद में सबसे पिछड़ा बड़ी आबादी वाला राज्य यूपी, बिहार और उड़ीसा है। सबसे आगे बड़ी आबादी वाला राज्य दोस्तों कौन सा है, ठीक है, सबसे बड़ी आबादी वाला जो स्वास्थ्य सुधार में नंबर एक पे है, तीन क्रमागत राज्यों को आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए यह रिपोर्ट राज्यों के दो वर्षों की अवधि 2016-17 और 2017-18 के दौरान हुए वृद्धि सुधार पर प्रकाश डालने पर फोकस है।
अगला पॉइंट है, इसमें राज्यों को बड़े राज्य यानी कि इक्कीस राज्यों में शामिल किया, डिवाइड किया गया है, छोटे राज्यों को आठ राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेश के अंतर्गत सात पार्ट में बांटा गया है। यानी कि आप देख सकते हैं कि बड़े राज्य इक्कीस हैं, छोटे राज्य आठ हैं और केंद्र शासित प्रदेश जो है ये सात हैं। ये भी आपको याद रखना है। अगला है, इसमें सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य जो उत्तर प्रदेश है, इसकी रैंकिंग आपको याद रखनी है अट्ठाईस दशमलव छः एक, नंबर एक पे पिछड़ा हुआ यही है। इसके बाद में फिर बिहार है, ठीक है, बत्तीस दशमलव एक एक के अंक के साथ में, ठीक है। अब हम स्वास्थ्य से संबंधित कुछ प्रमुख पहल देखते हैं। इन शॉर्ट कवर करेंगे दोस्तों, फटाफट कवर करेंगे। हमारा उद्देश्य Quick Revision है, यहाँ पे बहुत हम टाइम नहीं लेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैंने इन सारी चीज़ों को हैंड राइटिंग NOTES के माध्यम से या फिर योजनाओं के अंतर्गत ऑलरेडी कवर किया है। यहाँ पे हम फटाफट चीज़ों को कवर करने वाले हैं। देखिए, स्वास्थ्य से संबंधित प्रमुख पहल में आपको जन औषधि योजना चेक करनी है। देखिए, संचालित राज्य कौन है? आ, संचालित राज्य तो मैंने लिखा, अच्छा राज्य सर, राज्य सरकार के द्वारा संचालित किया जाता है, ठीक है। जन औषधि योजना राज्य सरकार के द्वारा संचालित किया जाता है। इसके बाद में इसमें कम कीमतों पर निःशुल्क गुणवत्ता जेनेटिक दवाएं उपलब्ध कराया जाता है, ठीक है। अगला है राष्ट्रीय आयोग आरोग्य निधि, प्राणघातक बीमारियों से पीड़ित गरीब परिवारों के रोगियों के लिए सुपर स्पेशलिटी अस्पताल या फिर संस्थाओं में उपचार प्राप्त कराने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है राष्ट्रीय आयोग आरोग्य निधि के द्वारा। अगला है किलकारी, ये महत्वपूर्ण है और ये पहला वाला महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो पहले वाले से क्वेश्चन नहीं बन सकता है, कुछ है नहीं इसमें। अगला ये जो किलकारी है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इसके अंतर्गत परिवार के मोबाइल फ़ोन पर गर्भावस्था, बच्चे के जन्म और बच्चे की देखभाल से संबंधित बहत्तर ऑडियो संदेश गर्भावस्था की दूसरी बीमार दूसरी तिमाही से लेकर बच्चों के एक वर्ष तक के होने पर भेजा जाता है। यानी कि दूसरी तिमाही से लेके जब बच्चा एक साल तक का हो जाएगा तब तक बहत्तर ऑडियो संदेश भेजा जाता है कि बच्चे का पालन पोषण और देखभाल कैसे करना है, ठीक है। ये है किलकारी, किलकारी योजना। अगला है ई रक्तकोष पहल। आ, यह एकत्रित ब्लड बैंक प्रबंधन सूचना प्रणाली है जो राज्य के सभी ब्लड बैंक को एक नेटवर्क से जोड़ता है, ई रक्तकोष पहल, ठीक है। अगला है राष्ट्रीय दृष्टिहीन का नियंत्रण कार्यक्रम। इस कार्यक्रम को वर्तमान में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन का भाग बना दिया गया है। इसके तहत वर्ष 2020 तक दृष्टिहीनता के प्रसार को कम कर 0.3% करना है, तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में इसमें केंद्र और राज्य की जो भागीदारी है ये 60 और 40 के अनुपात में है, ये भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ से दोनों डेटा महत्वपूर्ण है, ये 60 और 40, और ये 2020 तक दृष्टिहीनता के प्रसार को 0.3% करना है, ठीक है।
अगला है प्रसार को कम कर 0.3 परसेंट तक करना है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। प्रोजेक्ट सनराइजर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह पूर्वोत्तर राज्यों के लिए एड्स की रोकथाम की दिशा में दिशा से संबंधित विशेष कार्यक्रम है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ऐसे बनेगा, निम्नलिखित में से सनराइजर्स सनराइजर्स प्रोजेक्ट सनराइजर्स किस रोग से संबंधित है? तो एड्स रोग से संबंधित है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इसका उद्देश्य 2020 तक 90 परसेंट एच I we ग्रस्त नशे के आदि आदि यहाँ पे मतलब जो जिनकी लत लग जाती है, ठीक है, इसका उद्देश्य 2020 तक 90 परसेंट एच I we ग्रस्त नशे के आदि व्यक्ति की पहचान करना तथा उसे उपचार हेतु शामिल करना है प्रोजेक्ट सनराइजर्स के अकॉर्डिंग। और ये ध्यान देना ये पूर्वोत्तर राज्यों के लिए है। किस राज्यों के लिए है? पूर्वोत्तर राज्यों के लिए प्रोजेक्ट सनराइजर। आगे मिशन संपर्क, इसका उद्देश्य उन लोगों की पहचान करना है जिनका फॉलोअप नहीं हो पाया है तथा जिन्हें एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी सेवाओं के अंतर्गत ले जाना बाकी है। तो इसको भी आप याद रखिएगा, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के सेवाओं के अंतर्गत ले जाना बाकी है, वो मिशन संपर्क के अंतर्गत आएंगे। संपर्क करके जो बच गए हैं उनका भी थेरेपी वगैरह जो बाकी रह गए हैं उनका भी इलाज कराया जाएगा। यही है मिशन संपर्क, जो बच गए हैं उनका उन, उनका इलाज होगा। अगला पॉइंट है दोस्तों राष्ट्रीय डेटा गुणवत्ता मंच। इसका उद्देश्य भारत में स्वास्थ्य और जनसांख्यिकीय डेटा की गुणवत्ता में सुधार लाना है या भारत में डेटा पारिस्थितिकी तंत्र की गुणवत्ता सुधार में सहायक करने का एक पहल है, ठीक है। तो राष्ट्रीय डेटा गुणवत्ता मंच जनसांख्यिकीय डेटा की गुणवत्ता में सुधार लाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट है दक्षता प्रोग्राम। इसका उद्देश्य आवश्यक आपूर्ति की उपलब्धता में सुधार करना तथा चिकित्सकीय अधिकारियों, स्टाफ नर्स और एएनएम सहित सभी सेवा प्रदाताओं की क्षमता को सुदृढ़ करना है दक्षता प्रोग्राम, ठीक है। सभी को दक्ष यानी कि निपुण बनाना है, किनको? अधिकारियों को, स्टाफ नर्स को, एएनएम को, इनकी सेवाओं को मतलब एक तरह से निपुण बनाना है, इनकी क्षमता बढ़ानी है, ठीक है। अगला है आधा रोज आधा घंटा रोज फिटनेस का डोज। इसको तो मैं स्टार्टिंग से ही कवर करता चलाया हूँ। आधा घंटा रोज फिटनेस का डोज या फिट इंडिया मूवमेंट के अंतर्गत आता है। 29 अगस्त 2019 को यह शुरू किया गया था। यह योजना ministry of youth affairs and sports के अंतर्गत आता है। तीनों लाइन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आधा घंटा रोज फिटनेस का डोज, ये महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, अगला है मातृत्व वंदना योजना। इसके अंतर्गत गर्भवती महिलाओं को प्रसव के पहले आ, पहले प्रसव पर यानी कि गर्भवती महिलाओं के पहले प्रसव पर देखभाल के लिए छः हज़ार रुपये मिलता है, ठीक है। पहली बार जब प्रसव होता है तो उनकी देखभाल के लिए छः हज़ार रुपये मिलता है मातृत्व वंदना योजना के अंतर्गत। तो यहाँ से दोस्तों ये डेटा काफ़ी महत्वपूर्ण है। छः हज़ार रुपये किस योजना के अंतर्गत मिलता है? तो इस योजना यानी कि मातृत्व वंदना योजना के अंतर्गत मिलता है। रिवर्स क्वेश्चन भी पूछ सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम 2013-14 में स्टार्ट किया गया था। पहले इसका नाम बाल स्वास्थ्य गारंटी योजना था। इसका उद्देश्य जन्म से 9 वर्ष तक के बच्चों की देखभाल करना है। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम का उद्देश्य है नौ वर्ष तक के बच्चों की देखभाल करना, और इसका पहले का नाम था बाल स्वास्थ्य गारंटी योजना। ओके, आगे बढ़ते हैं, सुमन जो कि महत्वपूर्ण है अगेन, राष्ट्र सुरक्षित मातृत्व आश्वासन योजना, इसको हम सुमन बोलते हैं। इसके अंतर्गत महिलाओं को गर्भवती होने के छः महीने से बच्चे के जन्म के छः महीने तक मुफ्त इलाज, दवाइयाँ एवं स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान की जाती है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, गर्भवती होने के छः महीने से बच्चे के जन्म के छः महीने तक मुफ्त इलाज, दवाई और स्वास्थ्य सुविधाएं प्रोवाइड कराई जाती हैं सुमन योजना के अंतर्गत। ओके, आगे देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना महत्वपूर्ण योजना है, ध्यान रखिएगा। बीपीएल परिवारों को हॉस्पिटल तथा शल्य चिकित्सा की सुविधा उपलब्ध कराना, इसके अंतर्गत पहला पॉइंट है बीपीएल परिवारों को हॉस्पिटल तथा शल्य चिकित्सा की सुविधा प्रोवाइड कराना। इसकी शुरुआत 1 अप्रैल 2008 को 15 जिलों से शुरू किया गया था। इसके प्रीमियम में केंद्र और राज्य सरकार की भागीदारी इतनी है, 75 और 25 की है। पाँच व्यक्ति वाले परिवार को तीस हज़ार रुपये वार्षिक सुविधा दिया जाएगा। फरवरी 2014 में इसका विस्तार मनरेगा, रिक्शा चालक, अंत्योदय कार्ड धारक आदि में कर दिया गया। तो ये चार पांच लाइन है, इसको आप लोग रिपीट मोड पे पढ़िएगा, याद हो जाएगा, या फिर आप वीडियो को बैक करके भी सुन सकते हैं दो तीन बार, आपको याद हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि इस चैप्टर से संबंधित हैं। ऑप्शनल क्वेश्चन मैंने कुछ यहाँ पे शामिल किया है। ठीक है, देखिए, नेशनल हेल्थ प्रोफाइल रिपोर्ट्स 2019 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्र में कितनी आबादी पर एक एलोपैथिक डॉक्टर हैं? ग्रामीण क्षेत्र पर 2019 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी आबादी पर एक एलोपैथिक डॉक्टर है? तो छब्बीस हज़ार की आबादी पर एक एलोपैथिक डॉक्टर है। ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों में। अगला है, जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार 10 लाख जनसंख्या वाले प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए? कितने बिस्तर होने चाहिए? ठीक है, जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार 10 लाख जनसंख्या पर कितने, 10 लाख जनसंख्या पर प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए? तो 300 बिस्तर होने चाहिए 10 लाख की जनसंख्या पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2019 की रिपोर्ट में स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो केरला नंबर एक पे है। आपसे मैंने क्वेश्चन भी किया है कि क्रमागत तीन राज्य आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, याद करके बताइए। अगला है, भारत में पहली स्वास्थ्य नीति कब लागू की गई? तो उन्नीस सौ तिरासी में लागू की गई थी पहली। ठीक है, आपको दो स्वास्थ्य नीतियाँ और भी याद करनी है जो कि 2002 में और अगला 2017 में लागू किया गया था। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 के तहत किस वर्ष की अवधि तक टीबी रोग को हमें मुक्त कर देना है, लक्ष्य रखा गया है 2025 तक। 2025 तक टीबी रोग से हमें मुक्ति प्राप्त कर लेनी है, ठीक है, पूरे देश में।
वर्ष 2005 में प्रारंभ राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के स्वास्थ्य सेवा प्रधानों, प्रावधानों में शामिल है। तो ये उपरोक्त सभी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के प्रावधानों में शामिल हैं, जिनमें ग्रामीण स्वास्थ्य सेवा की शुद्धता करना, स्वास्थ्य सेवाएं उत्तम किस्म की होनी चाहिए ये, और सभी के पहुंच के भीतर हो, ये सब 2005 में जो एनआरएचएम आया था उसके अंतर्गत शामिल किया गया है। अगला है निम्न में कौन राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के उद्देश्य नहीं है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जनसांख्यिकीय को बढ़ावा देना, ये इसके अंतर्गत शामिल नहीं है। बाकी और सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। पंचायती राज संस्थाओं को भी सुदृढ़ करना इस एनआरएचएम के अंतर्गत शामिल है, इसको भी आप ध्यान दीजिएगा। अगर ऑप्शन में ये नहीं देता है, अगर ये दे दिया तो बहुत सारे बच्चे इसको मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर होगा। एनआरएचएम के अंतर्गत एक लाइन में आपको पंचायती राज संस्थाओं को भी सुदृढ़ करना है, ये आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। बाकी ये है जनसांख्यिकीय को बढ़ावा देना, ये एनआरएचएम के अंतर्गत शामिल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के लक्ष्य नहीं है? निम्न में कौन है नहीं होगा यहाँ पे, निम्न में कौन राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के लक्ष्य नहीं है? तो डेंगू मच्छर को 2010 तक समाप्त करना, ये इसका लक्ष्य नहीं है, ठीक है। बाकी ये आप देख सकते हैं इसका लक्ष्य क्या है। कुल प्रजनन दर को 2.1 करना, ये भी इसका लक्ष्य है। एनआरएचएम को दोस्तों आगे मैंने एक्सप्लेन किया है, आप लोग कंफ्यूज मत होना, अभी आगे के डेटा में एनआरएचएम शामिल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुल जन्म दर कितना है, 2.1 करना प्रजनन दर। कालाजार मृत्यु दर को 2010 तक समाप्त करना है, ये भी इसका लक्ष्य है। कालाजार मृत्यु दर को 2010 तक समाप्त करना, ये भी इसका लक्ष्य है। और फाइलेरिया को 2015 तक समाप्त करना है। कालाजार को 2010 तक, फाइलेरिया को 2015 तक समाप्त करना है और कुल प्रजनन दर 2.1% करना है। ये क्या है, ये इसके लक्ष्य हैं। और बाकी डेंगू मृत्यु दर को 2010 तक समाप्त करना, ये एनआरएचएम का लक्ष्य नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे कुछ योजनाएं देखी, योजनाएं छोटी थी लेकिन यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। इस चैप्टर में और भी कई सारी योजनाएं हैं, लगभग 10-15 योजना अभी और भी है और ये काफ़ी बड़ी योजना है, यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बनता है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताइए कि इसको इसी में शामिल किया जाए, योजना को भी इसी Quick Revision रिवीजन में शामिल किया जाए, या फिर यहाँ पे जो हम लोग फैक्चुअल चीज़ें हैं, फैक्चुअल डेटा है, इसको कवर करें। आप लोग अपनी राय बताइए। फिलहाल अभी मैं यहाँ पे फैक्चुअल डेटा को कवर करने जा रहा हूँ, योजनाओं को थोड़ा सा मैंने अभी होल्ड पे रखा हुआ है, आप लोग कमेंट में बताइए। इसके बाद में फिर हम तीसरे चौथे पार्ट में योजनाओं को कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए इस पार्ट में हम लोग कुछ जो महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं उसको देख लेते हैं। देखिए आप लोग कमेंट में ज़रूर अपनी राय बताइएगा। देखिए चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण डेटा हैं, ये भी आपको देखने चाहिए। श्री जय प्रताप सिंह, इनका नाम याद रखिए, श्री जय प्रताप सिंह, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण, मातृत्व एवं शिशु कल्याण विभाग, उत्तर प्रदेश, ठीक है, इस मंत्री पद से ये संबंधित हैं श्री जयप्रकाश सिंह। क्या है? चिकित्सा एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण, मातृत्व एवं शिशु कल्याण विभाग, उत्तर प्रदेश, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
अगला है, ये नाम याद रखना है आपको, श्री अतुल गंग। श्री अतुल गंग स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय। जब आप यूपी की वेबसाइट खोलेंगे तो इनका भी नाम वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सामने लिखा हुआ है स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय, ठीक है। आप लोग वेबसाइट जरूर चेक कर लीजिएगा, मैंने वहीं से डेटा लिया हुआ है। इस विभाग की स्थापना किस विभाग की? ये चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी। उत्तर प्रदेश के नागरिकों के जीवन स्तर एवं स्वास्थ्य में सुधार लाने में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण भूमिका है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे यूपी की बात हो रही है, आप लोग इसको भारत से कंफ्यूज मत करना, ठीक है। यहाँ पे यूपी की बात हो रही है, तो ये यूपी का डेटा है, करंट अफेयर का पार्ट है, इसको भी आप लोग समझते चलिए। देखिए अगला है, थोड़ा हमको यहाँ पे देखना है परिवार कल्याण कार्यक्रम के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें शामिल हो सकती हैं। देखिए केंद्र सरकार द्वारा परिवार नियोजन कार्यक्रम 1955 से शुरू किया गया था। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, केंद्र द्वारा परिवार नियोजन कब से शुरू किया गया? तो 1955 से शुरू किया गया। यूपी में इसे उन्नीस सौ सत्तावन में लागू किया गया। सर्वप्रथम 1955 में परिवार नियोजन का गठन हुआ। इसके बाद 1965 में इसको राज्य परिवार नियोजन ब्यूरो में बदला गया। फिर इसके बाद में इसको 1977 में परिवार कल्याण ब्यूरो तथा अंत में उन्नीस सौ पंचानवे में परिवार कल्याण महानिदेशालय के नाम से जाना गया। ये आपको सीरीज याद रखनी है, इसका जो कन्वर्जन हुआ है नाम का डेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। और ये याद रखना कि 1955 में पहली बार केंद्र सरकार के द्वारा परिवार नियोजन कार्यक्रम शुरू किया गया था। अगला महत्वपूर्ण डेटा है, अब देख लीजिए, परिवार कल्याण महानिदेशालय के अंतर्गत निम्न सेवाएं हैं। स्वास्थ्य सेवाएं हैं, मातृ स्वास्थ्य सेवाएं हैं, गर्भ निरोधक सेवाएं हैं, परिवार कल्याण बीमा है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन है, जननी सुरक्षा योजना है। ये सारी चीज़ें दोस्तों परिवार कल्याण महानिदेशालय के अंतर्गत आता है और इसी के अंतर्गत सेवाएं प्रदान करता है। ओके, अब इंपॉर्टेंट फैक्ट में क्या मैंने लिख रखा है देख, देखते हैं, जस्ट वेट कीजिए एक मिनट। ओके, ग्रामीण क्षेत्र में मैदानी क्षेत्रों के लिए लगभग 5000 की आबादी पर तथा बुंदेलखंड क्षेत्र में 300 की आबादी पर एक उपकेंद्र है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में दोस्तों 5000 की आबादी पर एक उपकेंद्र है, ठीक है, और बुंदेलखंड के क्षेत्रों पे 300 की आबादी पर एक उपकेंद्र है। ओके, ये ध्यान दीजिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला है जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित डेटा है, करंट अफेयर का भी पार्ट है, इसको भी आपको देखते चलना है। यूपी का एग्जाम है, लेखपाल की परीक्षा है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है स्वास्थ्य से संबंधित डेटा से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य शिक्षा संबंधी जानकारी, ये स्वास्थ्य शिक्षा संबंधी जानकारी से संबंधित डेटाज हैं, इसको भी आप लोग देखते चलिए। लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज की स्थापना 1911 में हुई थी। किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो 1911 में हुई थी और 2002 में इसे विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हुआ। काफ़ी पुराना है, आप देख सकते हैं 1911 में, और 2002 में इसे विश्वविद्यालय का भी दर्जा प्राप्त हुआ। अगला है वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में राज्य सरकार द्वारा चिकित्सा के क्षेत्र में उच्च शिक्षा प्राप्त करने एवं शोध हेतु लखनऊ में संजय गांधी स्नातकोत्तर स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना की गई उन्नीस सौ तिरासी में, ध्यान दीजिएगा। तो संजय गांधी स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थापित है? तो लखनऊ में है, उन्नीस सौ तिरासी में स्टैब्लिश किया गया था। अगला है संजय गांधी आयुर्विज्ञान देश की पहली टेलीमेडिसिन सेवा 2006 में दी। तो देश की पहली टेलीमेडिसिन सेवा संजय गांधी आयुर्विज्ञान के द्वारा दिया गया था। अगला है यहीं पर centre of excellence for encephalitis स्थापित किया गया, जो देश का पहला दिमागी बुखार शोध संस्थान है। तो देश का पहला दिमागी बुखार शोध संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में है और centre of excellence for encephalitis के नाम से स्थापित है। अगला है राज्य का प्रथम पोस्ट ग्रेजुएट सुपर स्पेशलिटी बाल चिकित्सालय एवं शैक्षणिक संस्थान वर्ष 2013 में नोएडा में शुरू किया गया था। तो 2013 में नोएडा में क्या शुरू किया गया था? राज्य का पहला पोस्ट ग्रेजुएट सुपर स्पेशलिटी बाल चिकित्सालय शुरू किया गया था 2013 में नोएडा में, ठीक है। अगला अगला पॉइंट है चिकित्सा व स्वास्थ्य शिक्षा हेतु राज्य सरकार के 14 एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज कार्यरत हैं, ठीक है। कितने मेडिकल कॉलेज कार्यरत हैं? 14 एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज कार्यरत हैं, जो कि इस इस स्थान पर हैं, ठीक है। कई जगह पर है, लेकिन ये जो पांच है ये निर्माणाधीन है, इनको भी आप देखते चलिए। ये जो निर्माणाधीन है इनको आप देखते चलिए, बादा, चंदौली, रामपुर, जौनपुर और बदायूं, ये निर्माणाधीन है पाँच। और बाकी जो है ये चौदह इलाहाबाद, कानपुर, आगरा, मेरठ, सैफई और भी कई जगह पे हैं। ये एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज हैं जो कि स्वास्थ्य की सुविधाएं और शिक्षा दे रहे हैं यूपी में। अगला पॉइंट है केंद्र सरकार द्वारा गोरखपुर एवं रायबरेली में एक एक एम्स की स्थापना की जा रही है। कहाँ पे? गोरखपुर और रायबरेली में एक एक एम्स की स्थापना की जा रही है। अगला पॉइंट याद रखना है आपको, उत्तर प्रदेश का जन्म दर छब्बीस दशमलव सात है। कितना है? छब्बीस दशमलव सात, जो राष्ट्रीय जन्म दर बीस दशमलव चार से ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पे पॉपुलेशन बढ़ने की संभावना ज़्यादा है। यहाँ पे आप ये दोनों डेटा याद रखना, ये देश का जन्म दर है बीस दशमलव चार और यूपी का जन्म दर है छब्बीस दशमलव सात, ठीक है। अगला पॉइंट जो कि आपको याद रखना है ये है विश्व स्वास्थ्य संगठन के हिसाब से उत्तर प्रदेश में उन्नीस दशमलव नौ परसेंट चिकित्सकों की कमी है, ठीक, उन्नीस दशमलव नौ परसेंट चिकित्सकों की कमी है डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से, विश्व स्वास्थ्य संगठन के हिसाब से। गोरखपुर प्रतिवर्ष जापानी इंसेफ्लाइटिस दिमागी से, बुखार से पीड़ित रहता है, ये भी ध्यान दीजिएगा। यूपी में गोरखपुर जिला जो है जापानी इंसेफ्लाइटिस से पीड़ित जिला है, यहाँ पे ये दिमागी बुखार देखने को मिलता है। तो आगे भी योजनाएं हैं दोस्तों, देखिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है, काफ़ी महत्वपूर्ण योजनाएं हैं। आप लोग, ये हमारा ई बुक है, अगर आप लोग बाय करना चाहें तो आप लोग बाय कर सकते हैं। कुछ लोग का डाउट है कि यार ये ई बुक में जो मैं पढ़ा रहा हूँ सिर्फ वही है, देखिए दोस्तों, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसको मैंने दो तीन महीने पहले ही कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो ये मेरी ई बुक का ही पार्ट है जो आप देख रहे हैं ये सब। ऐसा नहीं कि आपको जो पे करना है उसके बाद में सिर्फ इतना ही डेटा मिलेगा, कंप्लीट आपको ई बुक मिल जाएगा, फिर आपको मेरी वीडियो का वेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आप लोग कंप्लीट ई बुक खुद से पढ़ाई कर सकते हो। ये तो मैं उपलब्ध करा रहा हूँ जो बच्चे ई बुक नहीं बाय कर सकते हैं और जिन बच्चों को NOTES की ज़रूरत है वो खुद बना लें, इसलिए मैं यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ उन बच्चों के लिए, ठीक है। सो आप लोग पढ़ते चलिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए, तैयारी कीजिए, लेखपाल में सिलेक्शन लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो बहुत लंबा नहीं करना है। जय हिंद।